Hi guys, welcome back to my YouTube channel Study Box. I am Sagarika Singh and आज मैं आपको कराने वाली हूँ प्रैक्टिस पेपर का सेट फोर। एंड इससे पहले मैं तीन प्रैक्टिस पेपर ऑलरेडी डाल चुकी हूँ, एक टेस्ट पेपर डाल चुकी हूँ जो कि आपकी टेस्टिंग के लिए कि आप दो घंटे में अपना पूरा तीस नंबर का पेपर कैसे सॉल्व करते हो, क्या आप हर तरीके से आंसर सही फ्रेम कर पा रहे हो नहीं, टाइम फ्रेम उतना है कि नहीं, एंड हर एक चीज़। सो सब जाओ जा कर के चेक करो टेलीग्राम चैनल, उसके ऊपर हर एक चीज़ अपलोडेड है, ठीक है। सबसे पहले सेक्शन ए से स्टार्ट करते हैं। तो आर्टिस्ट उस्ताद मंसूर कौन से जो मुग़ल कोर्ट के रूलर हैं कि कहाँ से बिलोंग करते हैं? तो उस्ताद मंसूर ने भाई पेंटिंग बनाई थी फैल्कॉन ऑन बर्ड रेस्ट, ठीक है, और वो बनाई थी भाई किसके लिए? जहांगीर के लिए। तो Jahangir is the correct answer, ठीक है। अकबर नहीं है, शाहजहाँ नहीं है, प्रोविंशियल मुग़ल कोर्ट, भाई मुग़ल की तो बात कर ही रहे हैं ना, तो वो भी नहीं है। तो Jahangir is the right answer. Next question, when is the Rajasthani style painting considered to have started? तो ये भाई अपनी नोट्स की फर्स्ट लाइन है, दैट इज सिक्सटीन सेंचुरी में जो आपका rajasthani schoolofminiaturepainting है वो स्टार्ट हो गया था, ठीक। असर्शन की Rajasthan was affected by Mughals but Mewar did not come under their control up to the last. Mewar कहीं कंट्रोल में नहीं आया था, बिल्कुल ठीक बात है। हमने पढ़ा था कि यहाँ पे बिल्कुल प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ आर्ट हुआ था। रीज़न क्या है कि भाई क्यों नहीं कंट्रोल में आया था? The reason was the Rajasthani school develop the purest form in Mewar. तो हाँ भाई ये भी बिल्कुल ठीक है। Both A and R are true, ठीक। Are is the correct explanation of A, क्योंकि भाई ये जो बात है ये बिल्कुल सही है इसके साथ। अभी तक आप इतने असर्शंस एंड रीजंस कर चुके हो कि आपको अब आइडिया हो गया होगा कि क्या चीज़ जो है वो कब राइट है और कब रॉन्ग है, भले ही दोनों ट्रू हो बट कब क्या राइट है और कब क्या रॉन्ग है, ठीक है। तो वेल यहाँ पे इसका आंसर है आपका A, both A and R are true. Next, the chakra in our Indian national flag is represented by, कि भाई जो चक्र है हमारा अशोक चक्र वो क्या दिखाता है? तो दैट इज भाई आपका twenty four hours of commitment to the duty and constant movement. हाँ बिल्कुल यही दिखाता है कि भाई जो निरंतर प्रयास है, जो निरंतर काम है वो चलते रहना चाहिए, प्रोग्रेस चलती रहनी चाहिए। एंड ये सब ऑब्वियसली ऐसा कुछ नहीं दिखाता क्योंकि स्टेट नहीं है, प्रोविंसेस नहीं है, लॉ रूल कास्ट कुछ नहीं है हमारा, भाई एक ही चीज़ दिखाता है ट्वेंटी फोर स्पोक्स जो है। Why was the crowded illustration made in the Mughal miniature style? To depict a narrative और स्टोरी। क्यों भाई? क्योंकि देखो पावर है ऑब्वियसली, मुगल ने हम पे आके शासन किया तो ऐसा तो है नहीं कि बिल्कुल पावर नहीं है तो उन्होंने हम पे आके शासन कर लिया। वेल्थ उनके पास थी और वेल्थ है मतलब तो ऑब्वियसली वेल्दी पीपल वो होंगे ही। एक स्टोरी को नरेट करने के लिए ही जितनी भी पिक्चर्स होती थी मैक्सिमम उस टाइम की, वो इसी रीज़न से बनाई जाती थी, ठीक है। सिक्स्थ असर्शन की भाई composing crowded scenes including too many forms and figures and important feature of Mughal miniature painting. Yes भाई, आप सबसे अच्छा इसका एग्जांपल ले लो भाई, हम जो ऊपर किया हमने मैरिज प्रोसेशन ऑफ दारा शिकोह, ठीक है। ये जो है मैरिज प्रोसेशन ऑफ दारा शिकोह, ये किसी भी नाम से आपसे पूछ सकते हैं कि दारा शिकोह की बारात या फिर दारा शिकोह की शादी, तो इस तरीके से भी पूछा जा सकता है इस चीज़ को। बात आपको सेम ही लिखना है इसमें, ठीक। अब इसके पीछे का रीज़न क्या है, portrait painting of individuals and in group is become more popular during Mughal period. ये भी बात ठीक है भाई, पोर्ट्रेट पेंटिंग जो है वो इंडिविजुअल्स की और ग्रुप्स की बहुत पॉपुलर हो गई थी मुगल पीरियड के टाइम पे। तो इसका रीज़न क्या हुआ भाई, ये भी बात ठीक है, ये बात ठीक है, बट ये इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है। Both A and R are true but R is not the correct explanation, क्योंकि यहाँ पे हम लोग पोर्ट्रेट पेंटिंग की बात कर रहे हैं, यहाँ पे हम लोग too many forms and figures की बात कर रहे हैं। यहाँ पे इंडिविजुअल की हो रही है बात, यहाँ पे too many forms and figures की बात हो रही है, ठीक है। नेक्स्ट, अब ये जो दोनों क्वेश्चन है, ये दोनों क्वेश्चन मैंने लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर से लिए हैं, ठीक है। फर्स्ट इज भाई Udaipur, Deoghar and Nathdwara were the main centres of which painting. अब मैं आपको दो पेपर से बता चुकी हूँ कि ये जो जगह है ये है भाई आपके राजस्थानी से रिलेटेड, राजस्थान में है ये जगह, ठीक है। देवघर एंड उदयपुर भी आपके राजस्थान में ही है, ओके। अब आपको पता चलेगा राजस्थानी स्कूल की बात कर रहे हैं हम लोग, अब वहाँ पे मेन सेंटर किस स्कूल के, किस सब स्कूल के मेन सेंटर है, तो भाई इसका आंसर हो गया आपका मेवाड़ स्कूल। क्यों, देखो भाई अगर आप नॉर्मल चीज़ भी देख रहे हो यहाँ पे, पहली बात तो ये मारवाड़, हर-, हरोटी एंड धुंधार, इनके बारे में हमने कहीं पढ़ा ही नहीं है हमारे पूरे राजस्थानी स्कूल के अंदर, ठीक है। हम इसको इस वे में भी देख सकते हैं या फिर आप इसको इस वे में देख सकते हो कि ये जो जगह है, ये जगह, ये सब के सब आपने मेवाड़ स्कूल के अंदर पढ़ी है। एंड स्पेशली ये जगह जब मैंने आपको अभी last practice paper, practice paper three के अंदर भी बताया इसके बारे में पूरा सिग्निफिकेंस कि कैसे नाथद्वारा के अंदर ही जो भी आपके पिक्चरवाई जो स्टाइल्स है, जो आर्ट है, वो वहाँ पे पेंटिंग्स वगैरह बन करके आई, ठीक है। नेक्स्ट इज भाई कि the patron of Hyderabad school was, ये आपके जो NOTES मैंने आपको प्रोवाइड किए हैं डेक्कन स्कूल के, उसकी अहमदनगर स्कूल की फर्स्ट लाइन है कि भाई डेक्कनी जो पेंटिंग्स है वो वॉल्यूम्स एंड पोएम्स वगैरह निज़ाम शाही डायनेस्टी इनके टाइम पे बहुत ज़्यादा ही फ्लरिश हो गई थी, बहुत ज़्यादा ही राइज कर रही थी, ठीक। Section B, Raja Ravi Varma master the style of academic realism. यहाँ पे आपको बताना है कि भाई राजा रवि वर्मा ने कौन सी ऐसी जो पेंटिंग है उसके बारे में बनाई थी, उनके बारे में यहाँ पे पूरा का पूरा आपको डिस्क्रिप्शन देना है। रिमेंबर आपको जब मैं प्रैक्टिस पेपर थ्री कराई थी अगेन, वहाँ पे मैंने आपको इसका इनका डिस्क्रिप्शन दिया था कि भाई ओलियोग्राफ्स वगैरह बनने लग गए थे, मार्केट में सोल्ड होने लग गए थे, कैलेंडर के इमेजेस बनने लग गए थे। तो सेम यहाँ पे उन्हीं के बारे में बता दिया गया है कि यहाँ पे राजा रवि वर्मा का आपको रोल बताना है। अब उनका कोई कॉम्पोजिशनल अरेंजमेंट है, अब उसको आप क्यों लाइक करते हो, तो भाई एक ही आपके पास, that is Rama vanquishing the pride of the ocean, बस उसका यहाँ पे आपको एक्सप्लेन करना है।
Next describe our Indian national flag. आपको इंडियन नेशनल फ्लैग को एक्सप्लेन करना है, जहाँ पे आपको बताना है उसका symbolic interpretation and 24 spokes जो सब कुछ बताते हैं सिम्बॉलिक, ठीक है। ये सब आपको मेरे NOTES में एज इट इज़ मिल जाएगा, इसलिए मैं यहाँ पे आपको खाली क्वेश्चन के टाइप बता रही हूँ कि किस क्वेश्चन किस तरीके से आपसे पूछा जा सकता है। नेक्स्ट भाई, कैमल कोलैप्स्ड। अब कैमल कोलैप्स आपके जो धड़ाम से गिर गया है, ये है आपका बंगाल स्कूल का, जहाँ पे आपको बताना है उसका सिंबॉलिक सिग्निफिकेंस बताना है, एस्थेटिक्स बताने हैं, लिटरेरी एल्यूजन्स बताने हैं। देखो ऐसे भारी भारी वर्ड्स देख करके डरना नहीं है, बिल्कुल आराम से अपना पेपर जो है वो करके आना है, ताकि आपको खाली मेन मेन चीज़ों पे फोकस करना है, ठीक है। कैमल है, फाइन लाइन्स, आपको यहाँ पे सबको बारे में बताना है कि आर्टिस्ट का नाम क्या है, कौन सी पेंटिंग है। Painting is journey's end, painting में आप कैमल नहीं लिखोगे, पेंटिंग में लिखोगे जर्नीज एंड। उसके आर्टिस्ट का नाम क्या है भाई, आर्टिस्ट का नाम है हमें पता है रविंद्रनाथ टैगोर, ठीक। अब आपको यहाँ पे पूरा का पूरा एम्पैथी बताना है कि क्या है उस पेंटिंग के अंदर, हम लोग क्या क्या देख सकते हैं और क्या नहीं देख सकते, ठीक है। तो sacred divinity and, uh, female womb के बारे में बताया गया है, कुंडलिनी एंड सर्कल्स, इन सब के बारे में बताया गया है। तो आपकी ये एक ही प्रिंट है, दैट इज़ बाई देवी बाय ज्योति भट्ट, ठीक है। ग्राफिक प्रिंट से लिया गया है। यहाँ पे आपको इन सब के बारे में बताना है, आपको खाली मेन मेन वर्ड्स पे फोकस करना है, दैट्स इट। और वो पूरा क्वेश्चन भले ही पढ़ लेना, बट मेन मेन वर्ड्स आपके यही हैं, ठीक है। और प्रिंट मेकर है तो obviously print maker is graphic print. Next is आपको यहाँ पे सीधे सीधे बताना है Krishna with gopis and Nand Yashoda and Krishna with kinsman going to Vrindavan. इन दोनों में तो जो आपको अच्छी लगी है paharischoolofminiaturepainting की, आपको वहाँ पे एक्सप्लेन करनी है। नेक्स्ट है भाई कि use as a metal base in the famous sculpture. Sculpture है ये और गॉड एंड गॉडेस के बारे में बताया। पहले तो Sculpture के बारे में बताया और गॉड एंड गॉडेस ये आपके सिर्फ और सिर्फ एक ही है, दैट इज़ आपकी गणेशा। बिकॉज Sculpture में आपकी बाकी जो तीन बची हुई हैं वो आपका poor, empathy, sympathy, unity and आप देख सकते हो कि माइग्रेशन, उससे रिलेटेड है। आगे सिर्फ एक गणेशा ही है जहाँ पे हम लोग गॉड एंड गॉडेस के बारे में देख सकते हैं और वो एक Sculpture है, ठीक है। Next is explain how the sculpture of the strength and unity. यहाँ पे आपको बताना है यूनिटी के बारे में बात कर रहे हैं तो यहाँ पे हो गया आपका triumph of labour. Triumph of labour और यूनिटी, इन दोनों में से कुछ भी आए तो आपको यही सब लिखना है, ठीक है। यहाँ पे आपको बताना है कि भाई ट्रायम्फ ऑफ लेबर आपकी डीपी राय चौधरी ने बनाई है और उसका मीडियम और टेक्निक क्या है भाई, ब्रोंज एंड सीमेंट से बनाई गई है, वो मॉडर्न स्कूल की है, national gallery of modern art जो है उसके आप सामने से गुजरते हुए इंडिया गेट से तब आपको वो दिखती है। नेक्स्ट भाई write the name of sub school, आपको सब स्कूल बताना है, मीडियम, हर एक चीज़ आपको बतानी है यहाँ पे हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया और अमीर खुसरो वाले के बारे में, एंड टू ह्यूमन वैल्यूज़ की मतलब हम लोग क्या देख सकते हैं इसके अंदर। भाई हम, हमें दिख रहा है इसके अंदर कि कैसे जो हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया और आमिर खुसरो है उनके बीच में डिस्कशन चल रहा है, वो टॉक कर रहे हैं एंड, अ, वो काफ़ी ज़्यादा ही डीप डिस्कशन में लगे हुए हैं, ठीक है। Write the name of the artist and medium use for Kabir और रैदास के बारे में बताना है यहाँ पे आपको। अगेन ये दोनों वही सेंट्स हैं जो बैठे हुए हैं और कबीर हैं जो अपने हट के आगे बैठे हुए हैं वीव कर रहे हैं लूम को, एंड इसी के साथ साथ वहाँ पे डीप डिस्कशन हो रहा है अबाउट अ स्पिरिचुअल सब्जेक्ट। और उनका मानना है इस पेंटिंग के थ्रू, इस जो आर्टिस्ट है उनका मानना है कि भाई काम और पूजा दोनों ही एक साथ साथ चलती रहने चाहिए, work and worship should go hand to hand. तो ये हमें पता चलता है भाई उस्ताद फ़कीरुल्लाह खान ने इस पेंटिंग को बनाया है, ठीक है। चलो सेक्शन सी के ऊपर बढ़ते हैं फाइनली। अब ये write an essay on Bengal school of art based on the following parameter, जहाँ पे आपको हर एक चीज़ बतानी है जो कि मैंने आपको ऑलरेडी पीडीएफ में प्रोवाइड कर रखी है। ओरिजिन एंड डेवलपमेंट, फीचर्स बताने हैं, फीचर आर्टिस्टिक फीचर्स हो गए आपके मेन फीचर्स, वो बताना है कि भाई Indian themes to promote the Indian revivalism in art. अब आप इसमें एग्जाम्पल दे सकते हो कि हाँ भाई कैसे जो हमारे आर्टिस्ट थे उन्होंने अलग-अलग टाइप की पेंटिंग्स बनाई। फॉर एग्जांपल राजा रवि वर्मा जो है, अभी हमने टू मार्क्स के क्वेश्चंस में यहाँ पे देखा कि भाई राजा रवि वर्मा जो है उनका क्या कंट्रीब्यूशन रहा है हमारे जो इंडियन नेशनल फ्लैग मूवमेंट है उसके अंदर, ठीक है। तो आप वही यहाँ पे भी यूज़ कर सकते हो कि हाँ उन, उनका क्या यू काम रहा है। राजा रवि वर्मा हो गए आपके, या फिर आप नंदलाल बोस कह लो, या फिर आप अवनींद्रनाथ टैगोर कह लो, तो इनकी जो जो पेंटिंग्स जैसे जर्नीज एंड, शिवा एंड सती, इनका काम आप लिख सकते हो इस चीज़ को प्रूव करने के लिए कि इन्होंने कैसे इंडियन आर्ट जो है, इंडियन रिवाइवलिज्म या फिर इंडियन नेशनलिज्म को ये आगे लेकर के आए हैं। अब यहाँ पर आप कोई भी अपना आर्टिस्ट और उसका आर्ट वर्क डिस्क्राइब कर सकते हो, और ये इसके लिए बहुत अच्छा रहेगा भाई जर्नीज एंड, क्योंकि आप ऑलरेडी इतना बता के थक जाओगे और आपको आगे एक और क्वेश्चन करना है, तो यहाँ पे सबसे बेस्ट पेंटिंग और छोटी पेंटिंग इज जर्नीज एंड, ठीक है। नेक्स्ट भाई, poverty and hunger are one of the major concerns for everyone in this entire world. हाँ भाई, उनको साफ सीधी बातें बोलना है कि भाई प्रिंट मेकर की बात कर रहे हैं, दैट इज़ ग्राफिक प्रिंट के अंदर आप देख सकते हो एक ऐसी आपको यहाँ पे प्रिंट बताना है जहाँ पे हम लोग पॉवर्टी एंड हंगर देख सकते हैं, तो वो भाई है आपकी चिल्ड्रन, ठीक है, चिल्ड्रन है भाई, एंड आपको वो एक्सप्लेन करना है। सोमनाथ होर ने बनाई है प्रिंट को, एंड इसी के साथ साथ आपको हर एक चीज़ यहाँ पे एक्सप्लेन करनी है जो आपसे पूछा गया है कि भाई आपको बताना है कि उसके अंदर आप लोग क्या क्या चीज़ें देख सकते हो, कैसे आपको लगता है कि वो पॉवर्टी और जो हंगर उसके बारे में डिपिक्ट कर रही है। तो यहाँ पे आप खाली सारी की सारी चीज़ें जो है वो एक्सप्लेन कर दोगे, दैट्स इट, ठीक। वो ग्राफिक प्रिंट, प्रिंट मेकर, हर एक चीज़ बतानी है जो भी आप यहाँ पे प्रिंट एक्सप्लेन करने वाले हो, दैट्स इट। आपसे अलग अलग क्वेश्चन पूछा है उससे टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, सब कुछ सबका मतलब सेम ही है, ठीक है। It is believed that the glory of Mughal miniature painting also rise like the sun with the dawn of the Mughals. Okay, यहाँ पे आपको बताया कि हाँ भाई मुगल जो मिनिएचर पेंटिंग है उस, उसका बिल्कुल ऐसे वो बिल्कुल अप गई थी, अप गई थी, अप गई थी एंड वो आकर के फिर नीचे गिर गई थी। तो यहाँ पे प्रॉपर बादशाह के बारे में बता दोगे, यहाँ पे आप बिल्कुल स्टार्टिंग करोगे आप बाबर से एंड एंड कर दोगे ला करके औरंगज़ेब पे, आप हर एक चीज़ बताओगे एंड यहाँ पे उसको बताओगे गोल्डन पीरियड किसको बोला गया है, अकबर एंड जहांगीर की पीरियड को बोला गया है। देखो बेसिकली कहीं कहीं पे ऐसा लिखा हुआ है कि जहांगीर, इनफैक्ट मैंने भी पढ़ा है कि हाँ भाई जहांगीर के टाइम को ही गोल्डन पीरियड कहा गया है।
बट अब कहीं कहीं पे मेंशन भी है कि अकबर के टाइम को भी बोला गया है golden period. The reason behind that is कि अकबर के टाइम पे काफ़ी सारे ही वॉल्यूम्स बने थे, इलस्ट्रेशंस बने थे एंड काफ़ी सारे ही काम उसके टाइम पे हुए थे। बस इसी वजह से उनके पीरियड को भी बोला जाता है भाई कि गोल्डन पीरियड है। वरना जहांगीर के पीरियड में तो हम सबको पता है फ्लोरा एंड फोना का बहुत अच्छा काम हुआ था, बहुत सारे ही पेंटिंग्स जो थे वो आर्टिस्ट बनाने के लिए उनको बिल्कुल फ्री कर दिया गया था एंड ऑल दैट स्टफ। मगर टाइम ऑफ डाउनफॉल इसके भाई औरंगजेब ने जैसे ही एंट्री मारी बिल्कुल डाउनफॉल चला गया, क्योंकि वह कट्टर मुस्लिम थे, उन्होंने बिल्कुल अलाउ नहीं किया कोई भी पेंटिंग होना, ठीक है। Now explain the Krishna lifting Mount Govardhan in brief. यहाँ पे आप बिल्कुल छोटे तरीके से हर एक चीज़ बताते हुए, छोटा मतलब ये नहीं है कि आप बिल्कुल ऐसे जो मेन मेन चीज़ है जैसे कि आपका पेंटिंग आर्टिस्ट का नाम हो गया, मीडियम हो गया, टेक्निक, इनको काटोगे नहीं। जो पेंटिंग का डिस्क्रिप्शन है उसको आप छोटा कर सकते हो, बट बाकी सारी चीज़ आपको लिखनी इंपॉर्टेंट है। छोटा जहाँ करना है दैट इज़ कि भाई आपका ये वाला पोर्शन, ठीक है, ये बहुत बड़ा है आई नो, इसको आप अपने हिसाब से कट शॉर्ट कर सकते हो, इसलिए मैं यहाँ पे कुछ आपको एक्स्ट्रा कंस्ट्रेंट नहीं दे रही कि आपको ये लिखना ज़रूरी है, बट जो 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 चीज़ें स्पेशली पूछी गई है उनका नाम ज़रूर देना, बाकी सब चीज़ें अप टू यू, ठीक है। तो ये विद दिस आपका भाई हो गया है प्रैक्टिस पेपर 4 भी complete. And here M C Q questions भाई, number 1 is what type of topics were use during Basohli school, कि बसोली स्कूल के टाइम पे कौन से जो मेजर टॉपिक्स थे वो आपके यूज़ किए गए थे। Here your options, now let me know the answer in the comment section, ठीक है। In the composition arrangement mark position of Dara Shikoh, here, uh, how are the elegant women place, कि भाई वुमेन्स को कैसे रखा गया है उस पिक्चर के अंदर। का पिक्चर ध्यान से देखोगे आपको पता चलेगा कि वुमेन्स को कहाँ रखा गया है, वो किसके ऊपर बैठी हुई हैं, तो आपको यहाँ पे उसका आंसर भी करना है, ठीक है। तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि आपको क्या लगता है इन दोनों का answers, and I will like and pin the right ones. Okay, so well guys, with this आपका हो गया है प्रॉपर पूरा fine arts complete. All the very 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 best for your examinations and take care of yourselves guys, ठीक है। Okay, bye.